नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस विडियो में हम डिसकस करेंगे की ओफलोक्स ओजेट टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है ओफलोक्स ओजेट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और ओफलोक्स ओजेट टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की ओफलोक्स ओजेट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में Ophlox OZ Tablet को लेना recommended नहीं होता है Ophlox OZ Tablet के अंदर दो antibiotic दवाओं का combination होता है Ophlox OZ Tablet के अंदर salt composition, ornidazole और Ophloxacin होता है Ophlox OZ Tablet का उप्योग शरीर में bacterial और parasitic infection होने पर किया जाता है Ophlox OZ Tablet का उप्योग मुख्य रूप से पेट में इन्फेक्शन होने पर और डाइरिया यानी दस्त होने पर किया जाता है Ophlox OZ Tablet पेट के इन्फेक्शन को खत्म करके डाइरिया की समस्या को ठीक करती है इसके अलावा डॉक्तर त्वचा पर कोई घाव या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर फैफणों में इन्फेक्शन होने पर दातों या मसूरों में इन्फेक्शन होने पर पेशाब में इन्फेक्शन होने पर जोडों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर और का ना क्या गले में infection होने पर भी आपका Dr. Ophlox OZ tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions हैं जिनमें आपका Dr. Ophlox OZ tablet को लेने की सलाह दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की Ophlox OZ tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Ophlox OZ tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Ophlox OZ tablet की वजह से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, चक्कर आना, भूप कम लगना, बधजमी और सिर्दन्थ हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की Ophlox OZ tablet को कैसे लेना recommended होता है। Ophlox OZ tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Ophlox OZ tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन Ophlox OZ tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और infection की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में Ophlox OZ tablet को लेना recommended नहीं होता है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में Ophlox OZ tablet की डोज घटानी पड़ सकती है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Ophlox OZ tablet का सेवन करना recommended नहीं है। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Ophlox OZ tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Ophlox OZ tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते।